अपठित गद्यांश जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाते हैं, उसका एक उदाहरण आप यहाँ देखिए। नीचे दिए गए गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और उस पर आधारित प्रश्नों के उत्तर सही विकल्प चुनकर लिखिए। गद्यांश को अब हम पढ़ेंगे। पढ़ने के बाद दिए गए प्रश्नों के सही जो सबसे अधिक उपयुक्त विकल्प होगा उसे उत्तर के रूप में चुनेंगे। विज्ञान प्रकृति को जानने का महत्वपूर्ण साधन है। भौतिकता आज आधुनिक वैज्ञानिक और तकनीकी प्रगति का स्तर निर्धारित करती है। विज्ञान केवल सत्य, अर्थ और प्रकृति के बारे में उपयोग ही नहीं बल्कि प्रकृति की खोज का एक क्रम है। विज्ञान प्रकृति को जानने का एक महत्वपूर्ण साधन है। यह प्रकृति को जानने के विषय में हमें महत्वपूर्ण और विश्वसनीय ज्ञान देता है। व्यक्ति जिस बात पर विश्वास करता है वही उसका ज्ञान बन जाता है। कुछ लोगों के पास अनुचित ज्ञान होता है और वह उसी ज्ञान को सत्य मानकर उसके अनुसार काम करते हैं। वैज्ञानिकता और आलोचनात्मक विचार उस समय जरूरी होते हैं जब वह विश्वसनीय ज्ञान पर आधारित हों। वैज्ञानिक और आलोचक अक्सर तर्कसंगत विचारों का प्रयोग करते हैं। तर्क हमें उचित सोचने पर प्रेरित करते हैं। कुछ लोग तर्कसंगत विचारधारा नहीं रखते क्योंकि उन्होंने कभी तर्क करना जीवन में सीखा ही नहीं होता। प्रकृति वैज्ञानिक और कवि दोनों की ही उपास्य है, यानी कवि और वैज्ञानिक दोनों ही प्रकृति को पूजते हैं। दोनों ही उससे निकटतम संबंध स्थापित करने की चेष्टा करते हैं, प्रयास करते हैं, किंतु दोनों के दृष्टिकोण को आप देखें तो दोनों में अंतर हो, होता है। कवि अपने नजरिए से देखता है प्रकृति को और वैज्ञानिक अपने नजरिए से देखते हैं। वैज्ञानिक प्रकृति के बाह्य रूप का अवलोकन करता है, ऑब्जर्व करता है और सत्य की खोज करता है, परंतु कवि बाहर का जो रूप है, बाह्य रूप, उस पर मुग्ध होकर उससे भावों का तादात्म्य स्थापित करता है। वैज्ञानिक प्रकृति के जिस वस्तु का अवलोकन करता है उसका सूक्ष्म निरीक्षण भी करता है। सूक्ष्म मीन्स माइन्यूट। चंद्र को देखकर उसके मस्तिष्क में अनेक विचार उठते हैं कि उसका तापक्रम क्या है, टेम्परेचर क्या है, कितने वर्षों में वह पूर्णतः शीतल हो पाएगा, ज्वार भाटे पर उसका क्या प्रभाव है, क्या प्रभाव होता है, किस प्रकार और किस गति से वह सौर मंडल यानी जो हमारा सोलर सिस्टम है उसमें परिक्रमा करता है और किन तत्वों से उसका निर्माण हुआ है। वह अपने सूक्ष्म निरीक्षण और अनवरत यानी कंटिन्यूस जो चिंतन है, उसका जो थॉट प्रोसेस है, उससे उसको एक लोक ठहराता है और उस लोक में स्थित ज्वालामुखी पर्वतों और जीवनधारियों की खोज करता है। ये वैज्ञानिक करता है। इसी प्रकार वह एक प्रफुल्लित पुष्प को देखकर, यानी खिले हुए पुष्प को देखकर उसके प्रत्येक अंग का, यानी पार्ट्स ऑफ फ्लावर, फूल के जो प्रत्येक अंग है उनका विश्लेषण करने को तैयार हो जाता है। उसका प्रकृति विषयक अध्ययन वस्तुगत होता है, ऑब्जेक्टिव होता है। उसकी दृष्टि में विश्लेषण और वर्ग विभाजन की प्रधानता रहती है। वह सत्य और वास्तविकता का पुजारी होता है। कवि की कविता भी प्रत्यक्ष अवलोकन से प्रस्फुटित होती है। अब कवि भी प्रकृति को उसके बाहरी रूप में देखता है, लेकिन एक अलग दृष्टि से देखता है और उसकी कविता भी प्रकृति के बाहरी रूप को ऑब्जर्व करके होती है। वह प्रकृति के साथ अपने भावों का संबंध स्थापित करता है। वह उसमें मानव चेतना का अनुभव करके उसके साथ अपनी आंतरिक भावनाओं का समन्वय करता है। और इसके बाद उन्होंने लिखा है कि वह तथ्य और भावना के संबंध पर बल देता है। उसका वस्तु वर्णन हृदय की प्रेरणा का परिणाम होता है। वैज्ञानिक की भांति मस्तिष्क की यांत्रिक प्रक्रिया नहीं। तो एक कवि और वैज्ञानिक की सोच में, यानी उनके दृष्टिकोण में अंतर इस प्रकार से बताया है कि वैज्ञानिक तो एक जो भी सोच रहा है वह उसके मस्तिष्क की यांत्रिक प्रक्रिया है, लेकिन जो कवि है, जो भी वस्तु वर्णन कर रहा है वह उसके हृदय के, उसके भावों के साथ तादाद में स्थापित करते हुए करता है। तो उसके हृदय की प्रेरणा का परिणाम होता है जो कुछ वह प्रकृति को देखकर सोचता है, लिखता है। कवियों द्वारा प्रकृति चित्रण का एक प्रकार ऐसा भी है जिसमें प्रकृति का मानवीकरण कर लिया जाता है, प्रकृति को एक मानव के रूप में देखा जाता है, अर्थात प्रकृति के तत्वों को मानव ही मान लिया जाता है, जबकि वैज्ञानिक दृष्टिकोण अलग होता है। प्रकृति में मानवीय क्रियाओं का आरोपण किया जाता है। कौन करता है? कवि। हिंदी में इस प्रकार का प्रकृति चित्रण छायावादी कवियों में पाया जाता है। छायावादी के, छायावादी युग के चार कवि हैं, आप जानते हैं, महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद और निराला जी और पंत। तो पंत जो हैं, सुमित्रा नंदन पंत, वे प्रकृति चित्रण के कवि हैं और प्रकृति के कवि हैं, प्रकृति के सुकुमार कवि हैं। इस प्रकार प्रकृति चित्रण में प्रकृति सर्वथा गौण हो जाती है। इसमें प्राकृतिक वस्तुओं के नाम तो रहते हैं, परंतु झंकृत चित्रण मानवीय भावनाओं का रहता है। कवि लहलाते पौधे का चित्रण न कर खुशी से झूमते हुए बच्चे का चित्रण करने लगता है। तो कवि किस प्रकार प्रकृति को देखता है, वैज्ञानिक किस प्रकार प्रकृति को देखकर समझता है, उसे समझने का प्रयास करता है, तो यह इस गद्यांश में आपने देखा। अब दिए गए प्रश्न इस प्रकार हैं। निम्नलिखित में से निर्देशानुसार सर्वाधिक यानी सबसे अधिक उपयुक्त विकल्प, यानी जो ऑप्शन दिए उनमें सबसे अधिक आ, क्या सही है, उस उत्तर, उस विकल्प को चुनकर उत्तर में लिखिए।
पहला प्रश्न है, विज्ञान विज्ञान प्रकृति को जानने का एक महत्वपूर्ण साधन है क्योंकि यह विकल्प दिए गए हैं। क, समग्र ज्ञान के साथ तादात्म्य स्थापित करता है। ख, प्रकृति आधुनिक विज्ञान की उपास्य है। ग, महत्वपूर्ण और विश्वसनीय ज्ञान प्राप्त करता है। घ, आधुनिक वैज्ञानिक का स्तर निर्धारित करता है। तो इसका उत्तर है ग, महत्वपूर्ण और विश्वसनीय ज्ञान प्राप्त करता है। ग सही उत्तर है, उपयुक्त विकल्प है। प्रश्न संख्या दो, वैज्ञानिक प्रकृति के बाह्य रूप का अवलोकन करते हैं। यह कथन दर्शाता है कि वे क, कवियों की तुलना में अधिक श्रेष्ठ हैं या ख, ज्वार भाटे का परिणाम के परिणाम से बचना चाहते हैं, ग, वर्ग विभाजन के पक्षधर बने रहना चाहते हैं या घ, प्रकृति से अविदूर रहने का प्रयास करते हैं, अविदूर अर्थात समीप रहने का प्रयास करते हैं। तो इसमें हम घ को चुनेंगे कि प्रकृति से अविदूर रहने का प्रयास करते हैं, अर्थात प्रकृति के समीप रहने का प्रयास करते हैं। प्रश्न संख्या तीन, सूक्ष्म निरीक्षण और अनवरत चिंतन से तात्पर्य है। क्या तात्पर्य है? दिए गए विकल्प हैं क, सौर मंडल को एक लोक और परलोक ठहराना, ख, छोटी छोटी सी बातों पर चिंता करना, ग, बारीकी से सोचना और निरंतर देखना, ज, बारीकी से देखना और निरंतर सोचना। तो चिंतन चिंत आ, मतलब सोचना, अनवरत कंटिन्यूस निरंतर, सूक्ष्म माइन्यूट यानी बारीकी, निरीक्षण देखना। तो बारीकी से निरीक्षण, बारीकी से देखना और निरंतर सोचना, यह इसका सही उत्तर होगा, उपयुक्त उत्तर होगा। प्रश्न संख्या चार, कौन अनवरत चिंतन करता है? क सूक्ष्माचारी, ख विज्ञानोपासक, ग ध्यान विलीन योगी, घ अवसादग्रस्त व्यक्ति। तो इसमें सही उत्तर होगा विज्ञानोपासक। और विज्ञानोपासक कौन है? गद्यांश में वैज्ञानिक को विज्ञान का उपासक बताया है। पांच, प्रश्न संख्या पांच, कौन वास्तविकता का पुजारी होता है? क यथार्थवादी, ख काव्यवादी या ग प्रकृतिवादी और घ विज्ञानवादी। तो उत्तर होगा घ विज्ञानवादी। और प्रश्न संख्या छह, कवि की कविता किससे प्रस्फुटित होती है? विचारों के मंथन से, ख प्रकृति के साक्षात दर्शन से, या घ भावनाओं के ऊहापोह से, घ प्रेम की तीव्र इच्छा से। तो सही उत्तर होगा इसमें ख प्रकृति के साक्षात दर्शन से। प्रश्न संख्या सात, इत प्रत्यय युक्त शब्द कौन सा है? क झंकृत, नित, ख नित, ग ललित, घ उचित। तो इसमें सही जो उत्तर है वह है झंकृत। झंकृत बना है झंकार और इत से। झंकार मूल शब्द है और इत उसमें प्रत्यय लगकर झंकृत शब्द बनाता है। प्रश्न संख्या आठ, उपर्युक्त यानी ऊपर दिए गए गद्यांश का उपयुक्त यानी अप्रोप्रिएट शीर्षक क्या होगा? क्या है इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। क, कवि की सोच और वैज्ञानिकता, ख, प्रकृति के उपासक कवि और वैज्ञानिक, ग, वैज्ञानिक उन्नति और काव्य जगत, घ, वैज्ञानिक दृष्टिकोण अतुलनीय। तो दिए गए गद्यांश को पढ़कर हम समझ सकते हैं कि यह शीर्षक विकल्प ख, प्रकृति के उपासक कवि और वैज्ञानिक सबसे अधिक सही शीर्षक होगा और इसी को हम उत्तर सिलेक्ट करेंगे। प्रश्न संख्या नौ, प्रकृति का मानवीकरण दर्शाता है कि क, कल्पना प्रधान और भावानुमेश युक्त कविता रची जा रही है, ख, मानवीकरण अलंकार का दुरुपयोग हो रहा है, या फिर ग, प्रकृति और मानव के सामंजस्य से उदित दीप्ति फैल रही है, घ, मानव द्वारा प्रकृति का संरक्षण हो रहा है। तो प्रकृति का मानवीकरण यह दर्शाता है कि कल्पना प्रधान और भावोन्मेष युक्त कविता रची जा रही है। क सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या दस, लहलहाते पौधे का चित्रण न कर झूमते बच्चे का चित्रण करना दर्शाता है कि क कवि भावावेश में विषय से भटक गए हैं, ख प्रकृति के तत्वों को मानव माना है, ग कवि वैज्ञानिक विचारधारा के पक्ष में है, घ कवि विकास स्तर पर ही है। तो इसमें ख सही उत्तर होगा, प्रकृति के तत्वों को मानव माना है। तो इस तरह से हमने देखा अपठित गद्यांश को पढ़कर हम किस तरह से उपयुक्त विकल्प को चुन सकते हैं और प्रत्येक अंक, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर एक अंक आपको देगा। तो इस तरह से दस प्रश्न है, अर्थात यह अपठित गद्यांश दस अंकों का है।